तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए prakash steelage limited का कंप्लीट शेयर एनालिसिस। जानेंगे हम इस वीडियो में इस कंपनी का कंप्लीट फंडामेंटल को और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करना चाहिए कि नहीं। और इस कंपनी के ऊपर खासकर वीडियो बनाने के लिए हमें आशीष जी ने कमेंट किया था। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। और अगर दोस्तों इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट रिलेटेड, कंपनी का फंडामेंटल रिलेटेड, कंपनी का जो है रेवेन्यू रिलेटेड आपको किसी भी प्रकार की कोई कंफ्यूजन है इस कंपनी से रिलेटेड, तो आप इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। मैं आपके सभी सवालों के जवाब देने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में इस कंपनी का जो है डिटेल्स। तो यहाँ पे सबसे पहले हम देखेंगे इस कंपनी का जून 2023 की क्वार्टरली रिजल्ट में कैसा परफॉर्मेंस किया है। तो यहाँ पे रेवेन्यू पे आप देख सकते हो 73% से ज़्यादा कंपनी इस साल में रेवेन्यू पे प्रॉफिट में है। नेट इनकम हुआ है कंपनी को 1012 लगभग 13% के आसपास। और यहाँ पे नेट प्रॉफिट मार्जिन देख सकते हो 540% से ज़्यादा कंपनी इस साल में प्रॉफिट में है। 140% के आसपास जो है ऑपरेटिंग इनकम में कंपनी प्रॉफिट में है ईयर ऑन ईयर। कंपनी का यहाँ पे कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू आप देख सकते हो नाइन्टी, नाइन्टी टू परसेंट का कंपनी को कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू पे यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। तो इसका हम लोग जो है टोटल फिगर्स भी जानेंगे, एक्चुअल में कितने अमाउंट होता है इस कंपनी का, ये सभी चीज़ों का, तो मैं वो भी आपको बताने वाला हूँ। तो हम लोग सबसे पहले इस कंपनी का जो है एक बार फंडामेंटल को समझते हैं। तो बेसिकली ये कंपनी जो है ये मैन्युफैक्चर और एक्सपोर्ट करता है, ठीक है, स्टील का जो प्रोडक्ट रहता है उसमें। तो इसका कंपनी जो है स्टील कंपनी है और इसका मार्केट कैप इस वक्त जो है मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इस वक्त कंपनी का मार्केट हो चुका है 101 करोड़ का। और करंट शेयर प्राइस देखेंगे तो पाँच रुपया पचहत्तर पैसे पे कंपनी इस वक्त ट्रेडिंग कर रहा है। हाईएस्ट रहा इस साल में कंपनी का सात रुपया इकतीस पैसा। और अगर आप यहाँ पे लोएस्ट प्राइस देख सकते हो तीन रुपया बत्तीस पैसा कंपनी का इस साल में लोएस्ट प्राइस रहा। कंपनी का एक पॉजिटिव पॉइंट आपको बता दूं दोस्तों कि ये कंपनी जो है एक इंडियन कंपनी है, एक छोटा सा कंपनी है। तो गवर्नमेंट जो है इस वक्त छोटी कंपनियों का, हमारे देश की कंपनियों को प्रमोट करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। चाहता है गवर्नमेंट की जो हमारे देश का डेवलपमेंट है उसमें इन छोटी-छोटी कंपनियों का भी मतलब हाथ हो। तो इस तरह आप एक उम्मीद करके इस कंपनी को एक पॉजिटिव व्यू दे सकते हैं। बाकी थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो का नंबर इस वक्त 4.34% है। बुक वैल्यू कंपनी का माइनस पे जा चुका है लगभग 3% के आसपास। और यहाँ पे कंपनी का जो है डिविडेंड यील्ड ज़ीरो है। रिटर्न ऑन कैपिटल और रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर्स जो कि यहाँ पे, अ, ज़ीरो है। तो मैं आपको इसका डिटेल्स भी बता दूंगा आगे वीडियो में। तो यहाँ पे फेस वैल्यू कंपनी का एक रुपये का है।
तो अभी बताता हूँ मैं आपको, देख सकते हो कंपनी का जो क्वार्टर अच्छा आ चुका है, ये नो डाउट बहुत अच्छा क्वार्टर इस क्वार्टर में परफॉर्मेंस किया है। और आने वाला जो क्वार्टर आएगा उसमें भी अच्छा मतलब एक एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि गुड क्वार्टर आएगा, अच्छा क्वार्टर क्वार्टरली रिजल्ट आएगा, ठीक है। अभी यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग देख सकते हो, 33.4% का प्रोमोटर्स के पास होल्डिंग है इस कंपनी का, जो कि पेनी स्टॉक्स के हिसाब से देखा जाए तो बहुत ही बेहतर है, लेकिन थोड़ा सा और भी हो सकता था, 40% के आसपास होता तो एक अच्छा और भी मतलब पॉजिटिव माना जा सकता था। बाकी प्रोमोटर्स ने बेचा है साढ़े पंद्रह, पंद्रह परसेंट के आसपास जो है होल्डिंग प्रोमोटर्स ने इन तीन साल में इस कंपनी का बेच दिया है। तो प्रोमोटर्स का होल्डिंग इसी कारण यहाँ पे 33% इस वक्त बचा है। और अगर जून के क्वार्टर में कंपनी को टोटल देखेंगे तो 28 करोड़ कंपनी का एक्सपेंस हुआ है और 29 करोड़ कंपनी को सेल हुआ है। और आपने जो परसेंटेज देखा था देख सकते हो, पिछले साल में कंपनी जो है, सॉरी मार्च 2023 के क्वार्टर में कंपनी जो है 1 करोड़ रुपया लॉस पे था। तो लॉस को कवर करके कंपनी जो है फिलहाल इस क्वार्टर में 1 करोड़ रुपया प्रॉफिट में है। तो यहाँ पे कंपनी का इसके लिए जो नंबर्स हमने शुरुआत में देखा था वो नंबर्स इसी के कारण बढ़ चुका है। कंपनी का मैं आपको डिटेल्स दिखा देता हूँ। प्रॉफिट बिफोर टैक्स, तो यहाँ पे देख सकते हो 21 करोड़ कंपनी को प्रॉफिट बिफोर टैक्स में प्रॉफिट हुआ है। पिछले क्वार्टर में कंपनी जीरो प्रॉफिट था, इस क्वार्टर में कंपनी को 21 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। तो एक अच्छा नंबर्स लेके आया है। हालांकि मेन बिजनेस सोर्स जो है वहाँ से कंपनी को प्रॉफिट नहीं हुआ है, बट ये जो है कंपनी प्रॉफिट में है इस क्वार्टर में। बाकी इस साल में देखेंगे कंपनी को 104 करोड़ का एक्सपेंस हुआ है और 107 करोड़ का सेल हुआ है। तो कंपनी जो है year on year operating profit में इस, इस क्वार्टर में, सॉरी इस साल में 3 करोड़ रुपया प्रॉफिट में है, जबकि मार्च 2023 तक कंपनी 2 करोड़ रुपया प्रॉफिट में था। तो 2 करोड़ से 3 करोड़ पे ज़रूर आ चुका है, लेकिन अगर 2022 तक देखेंगे तो कंपनी 6 करोड़ रुपया प्रॉफिट में था, ठीक है। तो यहाँ पे 6 करोड़ रुपया प्रॉफिट में था तो इसका शेयर प्राइस भी आसमान छू रहा था। उसके बाद थोड़ा सा जो इसका रिजल्ट है थोड़ा सा घट चुका है, तो यहाँ पे शेयर प्राइस भी घट चुका है, उस हिसाब से देखेंगे तो एक अच्छा परफॉर्मेंस करते नजर आ रहा है। बाकी नेट प्रॉफिट अगर देखेंगे तो नेट प्रॉफिट हुआ है कंपनी को इस साल में 23 करोड़ का। कंपनी पिछले साल में 4 करोड़ प्रॉफिट में था, 4 करोड़ से 23 करोड़ हो चुका है, आप 6 गुना हो चुका है, ये मानकर चल सकते हो कंपनी का नेट प्रॉफिट। प्रॉफिट ग्रोथ का नंबर्स अभी भी नेगेटिव है, यहाँ पे सेल्स ग्रोथ का नंबर्स ठीक ठाक है, और यहाँ पे सी ए जी आर का नंबर्स कुछ नेगेटिव कुछ पॉजिटिव है, और रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर्स एक्चुअल में जीरो ही है, ठीक है, कोई रिटर्न नहीं है। रही बात इस कंपनी का लाइबिलिटीज़ और एसेट, तो पिछले साल के मुकाबले पे उतना ही है लाइबिलिटीज़ और एसेट, 37 करोड़ का है कंपनी के पास। और यहाँ पे अगर कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो देख सकते हो 2020 तक 48% का होल्डिंग हुआ करता था, और इस कंपनी में आप देख सकते हो फिलहाल जो होल्डिंग है ये आपका 33.41% का जो है होल्डिंग है।
और यहाँ पे गवर्नमेंट के पास जो स्टेक था सितंबर 2022 तक 0.07% का, तो दो तीन क्वार्टर में देखा जा सकता है, यहाँ पे देख सकते हो 0.15% का होल्डिंग्स हो चुका है गवर्नमेंट का। तो गवर्नमेंट जो है इस कंपनी में जो अपना होल्डिंग्स था वो इंक्रीज़ करके डबल कर दिया है। तो मैं आपको वीडियो की शुरुआत में यही कहने की कोशिश कर रहा था कि गवर्नमेंट जो है हमारी इंडियन कंपनियों को, जो छोटे-मोटे कंपनी है उनको प्रमोट करने की कोशिश कर रहा है इस वक्त। गवर्नमेंट चाहता है कि इस तरह की कंपनियों का भी हाथ रहे देश की डेवलपमेंट में, ठीक है। तो एक पॉजिटिव व्यू आप यहाँ पे देख सकते हो, दे सकते हो अपनी तरफ से, और यहाँ पे कंपनी को थोड़ा बहुत भरोसा करके आप भी निवेश कर सकते हो। लेकिन निवेश करने से पहले आपको सबसे पहले यही चीज़ें ध्यान रखना है कि खासकर ये एक पेनी स्टॉक्स है, और दूसरा आपको अपनी तरफ से हर चीज़ प्रॉपर रिसर्च करना है, उसके बाद निवेश करना है, ठीक है। किसी के कहने पर बिल्कुल निवेश नहीं करना है। तो ये कुछ कुछ पॉइंट आपको जो है ध्यान रखना है। बाकी यहाँ पे पब्लिक का होल्डिंग देखेंगे तो 66.44% का पब्लिक का होल्डिंग है। तो ओवरऑल देखेंगे तो थोड़ा सा ज़रूर यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग्स कम है, बट यहाँ पे गवर्नमेंट का स्टेक है, अच्छी बात है, ये चीज़ आप मान के चल सकते हो। तो ये थी इस कंपनी का फंडामेंटल। दोस्तों मुझे तो ठीक ठाक लगा, फिलहाल जो है कंपनी का रिजल्ट भी अच्छा है और कंपनी का जो है सब सभी चीज़ें ठीक ठाक मुझे लग रहा है। बाकी यहाँ पे गवर्नमेंट के स्टेक के कारण मुझे यहाँ पे भी कंपनी का ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न अच्छा लगा, ठीक है। तो ये थी मेरी तरफ से जो मेरा POINT OF VIEW है इस कंपनी का प्रॉपर फंडामेंटल। तो अभी दोस्तों हम चलेंगे इस कंपनी के चार्ट पैटर्न की ओर। तो आज के दिन अगर आप कंपनी का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो जहां से कंपनी का ओपनिंग हुआ था उसी पे आके लास्ट में क्लोजिंग दिया है। यहाँ पे रिटर्न देख सकते हो, आज के दिन जीरो जीरो रिटर्न है, कोई रिटर्न नहीं है। वीकली चार्ट पैटर्न के मुताबिक इस हफ्ते में कंपनी ने साढ़े सात परसेंट का गिरावट दिया है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे वीकली चार्ट पैटर्न के मुताबिक एक पॉजिटिव भी आपको चार्ट पैटर्न देखने को मिलेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। इस हफ्ते में कंपनी ने लोएस्ट मारा, लो मारा सबसे पाँच रुपये पैंतीस पैसा। फिलहाल जो है पाँच रुपये पैंतीस पैसे से कंपनी ऊपर ट्रेडिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो आप उम्मीद कर सकते हो कि इस पाँच, बाई चांस ट्रेडिंग करते करते अगर इस पाँच रुपये के नीचे आ जाता है तो फिर यहाँ पे गिरावट उम्मीद कर सकते हो। फिर आपको यहाँ पे एक स्टॉप लॉस मान के चल सकते हो एक वीकली चार्ट पैटर्न के मुताबिक। लेकिन अगर मंथली चार्ट पैटर्न के मुताबिक देखेंगे तो इस महीने में एक, एक करेक्शन किया है, बहुत अच्छा खासा रिटर्न दिया है इस महीने में, लगभग बत्तीस परसेंट के आसपास, ठीक है। ये जो है साढ़े चार रुपये का शेयर था, साढ़े चार का शेयर यहाँ पे सात रुपया बना चुका था। मतलब एक महीने में अगर ये करेक्शन नहीं करता तो ऑलमोस्ट डबल कर चुका था एक महीने के अंदर अपने निवेशक का पैसा। तो ये एक करेक्शन मान के चलिए, ये गिरावट नहीं है, एक जितना अप ट्रेंड दिया है उसका एक करेक्शन जो है इस तरह से मान के चलेंगे।
सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो पॉजिटिव चार्ट पैटर्न, बहुत ही बेहतरीन चार्ट पैटर्न बनाया है। पूरा बुलिश चार्ट पैटर्न जो है सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न में कंपनी ने बना चुका है। यहाँ पे अगर आप लो देखेंगे तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा लो है आपका तीन रुपया तीस पैसा। उसके बाद कंपनी इस रेंज पे कभी आया नहीं, उसके ऊपर ही बिजनेस किया, ठीक है। उसके बाद कंपनी फिर से एक हाई बनाया है, उसके बाद लो बनाया जो है पाँच रुपया साठ पैसा मान के चल सकते हैं। तो इन पाँच रुपये साठ पैसे से नीचे अगर आ जाता है तो फिर यहाँ पे गिरावट हो सकता है और इसका फिर स्टॉप लॉस मान के चल सकते हो आप साढ़े चार रुपया, ठीक है। ये साढ़े चार रुपये को भी अगर क्रॉस करके नीचे आता है तो फिर यहाँ पे गिरावट हो सकता है, नहीं तो सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न जो आपको बता रहा है ये अभी ऊपर नीचे नहीं आने वाला है, ये ऊपर ही मतलब बुलिश मान के चल सकते हो इस वक्त। यहाँ पे सॉरी सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न में हमने जो देखा है यहाँ पे रिटर्न है आपका सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न में रिटर्न थर्टी फोर परसेंट का दिया है और यहाँ पे बुलिश है तो कंपनी ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर रहा है। एक साल में कंपनी यहाँ पे डेढ़ परसेंट का नेगेटिव रिटर्न जरूर दिया है, बट चार्ट पैटर्न जो है एक साल से गिरावट पे था, पर इन छः महीनों में एक पॉजिटिव चार्ट पैटर्न बना चुका है। नेगेटिव से कंपनी का चार्ट पैटर्न पॉजिटिव भी बन चुका है। आने वाले दिनों में यहाँ पे प्रॉफिट होने की चांसेस ज़्यादा है। और लॉन्ग टर्म पे निवेश, लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप निवेश करना चाहते हो तो इसका ऑलरेडी आप इसका रिटर्न देख लेना, अड़तीस सौ मतलब लगभग चार हज़ार परसेंट रिटर्न दे चुका है इन पाँच सालों में, ठीक है। तो एक शेयर ऑलरेडी भाग के इतना दूर आ चुका है तो और कितना भागेगा, निवेश करने से पहले ये पॉइंट भी आपके दिमाग में होनी चाहिए, क्योंकि कभी भी कोई भी शेयर दोस्तों अगर ऑलरेडी वो भाग चुका होता है फिर वो थक जाता है, फिर वो भागना नहीं चाहता है, एक बड़ा करेक्शन करके अगर भागता है तो फिर यहाँ पे आप लॉन्ग टर्म के लिए भी बहुत अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट हो सकता है। लेकिन अगर एक बड़ा करेक्शन नहीं करता है लॉन्ग टर्म के लिए तो फिर ये जो ऊपर जाएगा वो सस्टेन नहीं कर पाएगा, ऐसा उम्मीद कर सकते हो। मैक्स टू मैक्स देख लेते हैं तो मैक्स टू मैक्स कंपनी अभी भी सेवेंटी थ्री परसेंट का गिरावट पे है, क्योंकि ये लिस्टिंग हुआ था दो हज़ार दस में, बाईस रुपये इसका शेयर प्राइस था। बाईस का शेयर यहाँ पे गिर के कोरोना के टाइम पे आप देखेंगे बीस पैसे में कंपनी ट्रेडिंग कर रहा था, ठीक है। बीस पैसे का जो शेयर है अच्छा खासा रिकवर भी कर चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो सात रुपया साढ़े आठ रुपये तक बना चुका था। तो बीस पैसे का शेयर ये इन दो तीन सालों में, मैं आपको पाँच साल का चार्ट पैटर्न दिखा देता हूँ। ये जो है पूरा का पूरा पाँच साल का चार्ट पैटर्न है और इसका जो अप ट्रेंड है ये कोरोना के बाद से शुरू हुआ है। बीस पैसे का शेयर यहाँ पे साढ़े आठ रुपये नौ रुपये बना चुका था। उसके बाद कंपनी जो है एक करेक्शन पे है, करेक्शन के बाद कंपनी फिर से अप ट्रेंड की तैयारी कर रहा है। बट एक पेनी स्टॉक से आप निवेश करेंगे दोस्तों तो पेनी स्टॉक्स में सोच समझ के निवेश कीजिए, कम से कम निवेश कीजिए। फिर ज़्यादा से ज़्यादा आपका पैसा जो है वो बड़े मार्केट लीडर्स की शेयर्स पे होना चाहिए, पेनी स्टॉक्स में कम से कम होना चाहिए। पेनी स्टॉक्स में खोने के लिए आप जो निवेश करते हो वो पूरा पैसा ही है, लेकिन यहाँ पे प्रॉफिट का चांसेस ज़्यादा है।
ठीक है। तो इस तरह से पेनी स्टॉक्स में निवेश किया जा सकता है, निवेश किया जाता है। बाकी ये हमारा POINT OF VIEW है, हम शॉर्ट टर्म के लिए इस कंपनी पे जो है बुलिश है, लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे एक और बड़ा करेक्शन की उम्मीद कर सकते हो। लॉन्ग टर्म मतलब एकदम लॉन्ग टर्म, ठीक है, पाँच सात आठ दस साल के लिए। ये है इस कंपनी का हमारा जो है POINT OF VIEW। तो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत DHANYAWAD।